पश्चिम बंगाल के संदेशखाली में हुई हिंसा को लेकर हंगामे का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है। संदेशखाली हिंसा के विरोध में वहां जा रहे भारतीय जनता पार्टी की पश्चिम बंगाल इकाई के अध्यक्ष सुकांत मजूमदार भी जख्मी हो गए हैं। जानकारी के अनुसार पुलिस से झड़प के दौरान लाठीचार्ज में सुकांत मजूमदार को चोट आई, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल BJP नेताओं को रोकने के लिए वहां भारी पुलिस बल की तैनाती कर दी गई है। शांति बनाए रखने के लिए संदेशखाली के कुछ हिस्सों में धारा 144 भी लागू कर दिया गया है। पश्चिम बंगाल की मंत्री शशि पांजा ने सुकांत मजूमदार के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी के संदेशखाली में जाने के आचरण की निंदा की है।
भारतीय जनता पार्टी का एकमात्र उद्देश्य था कि संदेशखाली जाते वक्त या वहां नजदीक पहुंचते ही वहां पे गड़बड़ करें और गुंडागर्दी करें और पत्थरबाजी करे, जो उन्होंने किया। पत्थरबाजी हुई, लोग वहां आहत हुए हैं और खासतौर से एक महिला बहुत ही आहत हुई है। और ये लोग कह रहे हैं कि नारी का सम्मान करो, नारी के ऊपर शोषण नहीं होना चाहिए। इनको उपदेश मिलता है केंद्र मंत्री स्मृति ईरानी के तरफ से, जो कल दिल्ली से प्रेस कॉन्फ्रेंस करते वक्त ये कह रही है कि महिलाओं के ऊपर जो अपराध होता है वो धर्म के नाम पे भी विभाजन कर सकते हैं, ऐसी सोच उन्होंने रखी।
वहीं भारतीय जनता पार्टी ने ममता बनर्जी पर आरोप लगाते हुए कहा कि संदेशखाली में हुई हिंसा में महिलाओं को डरा धमका के उनके संवैधानिक हक को छीना जा रहा है।
जिनके साथ बलात्कार हुआ उनके परिजनों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर दी गई है। आप सोचिए ममता बनर्जी का क्या स्तर है आज राजनीति का। एक महिला है, मुख्यमंत्री है, उनको सुनिश्चित करना चाहिए था कि जो महिलाएं हैं उनके साथ खड़ी रहे, उनकी अस्मिता की लड़ाई लड़े। लेकिन ये क्या मुख्यमंत्री है ममता बनर्जी, टीएमसी के गुंडों के साथ जाके खड़ी हो गई।
इसके अलावा BJP ने सुकांत मजूमदार के साथ हुए लाठीचार्ज और उनके अरेस्ट पर सवाल खड़े करते हुए ममता बनर्जी से इस्तीफे की मांग की है।
हमारे प्रदेश अध्यक्ष श्री Sukant मजूमदार जी जब इस मुद्दे को उठाते हैं तो उनको भी डिटेन कर लिया जाता है। ऐसा क्यों है ममता बनर्जी? जो हमारे और वहां नेतागण हैं, जब वो मिलने जाते हैं पीड़ित परिवारों से तो उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, न्यायालय बेल देता है।
तो ये बात कहना गलत नहीं होगा कि अगर रत्ती भर शर्म ममता बनर्जी में बची है, उन्हें कोई हक नहीं है कि मुख्यमंत्री पद पे वो बनी रहे, तुरंत इस्तीफा देना चाहिए।
उधर BJP आईटी सेल प्रमुख अमित मालविया ने एक्स पर पोस्ट किया। उन्होंने लिखा, पश्चिम बंगाल पुलिस ने सारी हदें पार कर दी हैं। उन्होंने ममता बनर्जी को खुश करने के लिए हर नियम का उल्लंघन किया है। बता दें कि इससे पहले मजूमदार ने आरोप लगाया था कि पश्चिम बंगाल पुलिस ने उन्हें उत्तर 24 परगना जिले में अशांत संदेशखाली जाने से रोकने के लिए उनके लॉज की घेराबंदी की थी। मजूमदार ने प्रदर्शनकारियों से मिलने के लिए दोपहर के बाद संदेशखाली जाने का ऐलान किया था।